जुडिशरी एक माइक्रो ब्रांच होने के बावजूद Pariksha Refresher ने पिछले एक वर्ष में अनेक अचीवमेंट हासिल किए हैं। उनमें से कुछ अचीवमेंट हैं, दो लाख सैंतीस हजार तीन सौ प्लस छात्रों ने Pariksha Refresher के वीडियोस एक साल में देखे, और बल्कि ये एक साल नहीं, सिर्फ जनवरी से नवंबर तक के डाटा है। सात लाख सत्तानवे हजार आठ सौ प्लस मिनट देखा छात्रों ने Pariksha Refresher के वीडियोस को। और यही नहीं, तैंतीस लाख छियासी हजार छात्रों तक पहुँची है Pariksha Refresher की आवाज़। ये थे Pariksha Refresher के कुछ अचीवमेंट। अब आप लोग जिसका बेसब्री से इंतजार कर रहे थे, अब आगे का वीडियो harsh behari sir की आवाज़ में।
Hello my dear students, how are you? I am Harsh Behari Srivastava, law experts, Pariksha Refresher online law classes from Allahabad. Dear student, आज आप लोग को जो UP Judiciary के एग्ज़ाम है, जो आप लोग को पूरी पूरी उम्मीद है कि एग्ज़ाम मालूम भी है कि फरवरी में होने जा रहा है और ये बहुत ही ऑथेंटिक है, फरवरी में आप लोग का एग्ज़ाम होने जा रहा है। तो ये जो आप लोग के लिए चंद पचास दिन बचे हैं, इसमें आप लोग को हम ये बताएँगे कैसे इन बचे हुए दिनों में आप जल्दी से जल्दी अपनी तैयारी को इस तरह करिए कि आपको प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में सफलता मिल जाए। आज ये वीडियो इसी पर पूरा डिवोटेड है। तो आप लोग डियर स्टूडेंट, जिन लोगों ने Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। देखिए dear student, Pariksha Refresher online law classes की ओर से जो आप लोग को वीडियो दिए जाते हैं ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई इसके चार्जेस नहीं है, किसी प्रकार का कोई भी फीस आपसे लोगों से नहीं लिया जाता। इसलिए आप लोग इसको सब्सक्राइब करें, आगे भी लोगों को सब्सक्राइब कराएँ जो लोग जुडिशरी के एग्ज़ाम दे रहे हैं, ताकि उनको भी इसका पूरा का पूरा बेनिफिट मिल सके। तो डियर स्टूडेंट, Pariksha Refresher ऑनलाइन जो लॉ क्लासेस है उसमें आप लोगों के लिए रेगुलर क्लास चलते रहते हैं, वो चाहे हायर जुडिशियल का हो, सिविल जज का हो, या फिर आप लोगों के लिए जो एपीओ का एग्ज़ाम होता है, लॉ ऑफिसर का एग्ज़ाम होता है, राजस्थान में जेएलओ का एग्ज़ाम होता है। कहने का मतलब ये जो Pariksha Refresher लॉ क्लासेज है फुली डिवोटेड है लॉ के स्टूडेंटों के लिए। तो इसमें आप लोगों के लिए मंडे से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बैच स्टार्ट हो रहा है, जो मंडे कमिंग आ रहा है, जो आप लोग को छब्बीस तारीख को मिलेगा। उस दिन से आप लोग के लिए सीपीसी स्टार्ट हो रही है, सिविल प्रोसीजर कोड। तो जो स्टूडेंट इंटरेस्टेड है वो सिविल प्रोसीजर कोड की क्लास मंडे से ले सकते हैं। डियर स्टूडेंट, आप लोग के बीच में अब हम ये बताना चाहते हैं कि जो चालीस दिन के अंदर ऐसा क्या करें कि आप लोगों को UP PCS j के लिए क्वालिफाई करने में कोई दिक्कत ना हो। और डियर स्टूडेंट, हंड्रेड परसेंट आप क्वालिफाई करेंगे। बस ये कि जैसे आपको जो टेक्निक बताई जा रही है उस टेक्निक को आप बहुत ध्यान से देखें। देखिए, जो UP PCS j का पेपर है PCSJ का, इसमें आप लोग का दो पेपर है, एक पेपर लॉ का है और दूसरा पेपर आप लोग का है GS plus local laws, sorry minor act, GS plus minor act. ये इस बार का पेपर है। जो लॉ का पेपर है ये आप लोग का 300 मार्क्स का है, 2 आवर्स का पेपर है, 150 क्वेश्चंस आएंगे। ये इंडिविजुअल एक पेपर होगा और उसी दिन आप लोग का एक दूसरा पेपर होगा general studies plus minor act. General studies का जो इसमें टोटल लॉ का Minor Act का है 150 मार्क्स का है, 2 आवर्स का ये भी एग्ज़ाम है, इसमें भी 150 क्वेश्चंस आप लोग के आएंगे। यानी लॉ का एक क्वेश्चन जो है 2 नंबर का होगा और जीएस का एक क्वेश्चन होगा 1 नंबर का, तो टोटल आप लोग के लिए 300 का ये और 150 का ये, यानी एक सौ पचास, चार सौ पचास नंबर का आप लोगों का पेपर होगा। और ये ध्यान रखिएगा निगेटिव मार्किंग भी है। ये आप लोग के लिए सावधानी के लिए हमने इसको बता दिया। अब हमारा क्वेश्चन ये होता है कि लॉ का जो 10 पेपर है वो कैसे तैयार हो, जीएस का जो 6 पेपर है वो कैसे तैयार हो, Minor Act का जो 9 पेपर है वो कैसे तैयार हो, करंट अफेयर्स कैसे तैयार हो, ये सारी बातों को हम आप लोग के सामने एक एक करके रखना चाहते हैं। इसको आप लोग बहुत ही ध्यान से देखिए। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि जैसे आपके लिए यूपी एपीओ के लिए सर ने बताया था, उत्तराखंड एपीओ के लिए बताया था, बिहार सिविल जज के लिए आपको बताया था कि चंद दिनों में कैसे तैयारी करें, और आपको मालूम है, पता है कि बहुत से स्टूडेंट ने इससे सफलता प्राप्त की। अब आपको भी इसमें सफलता लेना है तो देखो प-, सबसे पहले लॉ पे आइए। देखिए जो लॉ के इसके 10 पेपर है, 10 पेपर। तो डियर स्टूडेंट एक चीज़ ध्यान रखिएगा, लॉ के पेपर में एक आपसे आएगा current international events, current international events, ये कम से कम आपको एक साल की तैयार करना है। तो यहाँ पे एक साल का मतलब ये है कि आपको दिस बेस्ट होगा कि आप क्या करो, इसको दिसंबर 2021 से लेकर जनवरी 2033, अगर थोड़ा सा एक्सेस ले लेंगे तो आपको रिस्क नहीं रहेगा, इसमें तैयार करिए। और देखिए इसमें जो करंट अफेयर्स तैयार करिए, इंटरनेशनल इवेंट्स को तो तैयार करिए, इसके साथ जो नेशनल इवेंट्स है उसको भी तैयार करिए। तो नेशनल इवेंट्स को भी अगर आप तैयार करेंगे तो इसका फ़ायदा क्या होगा, राष्ट्रीय घटना को भी तैयार कर लेंगे तो जो जनरल स्टडीज़ के पेपर में करंट अफेयर्स आएगा वो आपको ये पूरा सपोर्ट कर देगा। तो आप क्या करिए, बेस्ट तरीका रहेगा कि दिसंबर 2021 से जनवरी 2023 तक के आप पूरे करंट अफेयर्स तैयार करिए। नेशनल इवेंट, इंटरनेशनल इवेंट्स, जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के मैटर है, फेमस पर्सन है, स्पोर्ट्स है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, जितनी भी चीज़ें फेमस प्लेसेस है, जो भी हमारे टेक्नोलॉजी डेवलप की गई है, सबको पूरा कंप्लीट करिए। तो आपका लॉ का पेपर भी हो जाएगा, वो हो जाएगा, थोड़ा समय बचेगा। दूसरी बात देखिए, जो माइन हम लोग के इसमें नौ Minor Act हैं, सॉरी नौ मेजर एक्ट है, सॉरी मेजर, जिसमें आप लोग का IPC, CrPC, evidence, CPC, TPA, contract, constitution और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन। डियर स्टूडेंट, इसको आप क्या करिए कि प्रीवियस ईयर के पेपर को ज़रूर लगाइए। प्रीवियस ईयर जब से यूपी जुडिशरी हो रही है तब से लेकर और पिछली 2018 तक की यूपी जुडिशरी के सारे पेपर को आप ज़रूर सॉल्व करिए, क्योंकि इसमें आपको जूरिस्प्रूडेंस के क्वेश्चन मिल जाएंगे, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के क्वेश्चन मिल जाएंगे। क्योंकि अदर स्टेट को जो आप लगाएंगे तो अदर स्टेट में आपको इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन का क्वेश्चन नहीं मिलता और जूरिस्प्रूडेंस का क्वेश्चन नहीं मिलता। तो पहले तो आप यूपी स्टेट के जो छः बार सात बार एग्जाम हुए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को सॉल्व कर डालिए। फिर इसके बाद अदर स्टेट के, अदर स्टेट के जो आपके पास बिहार स्टेट का पेपर, उत्तराखंड स्टेट का पेपर, झारखंड स्टेट का पेपर, ये जितने पेपर प्रीवियस है इसको सॉल्व कर डालिए। तो करंट अफेयर्स किए रहेंगे और इसको किए रहेंगे। और तीसरे नंबर पर आप लेटेस्ट केस कम से कम दो साल का latest case minimum two years, two years का, जोसेफ शाइन का केस, जैसे Joseph Shine versus Union of India का केस है जो एडल्ट्री से है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी तरह जितने भी लेटेस्ट केस है आपको रेगुलर बताए गए हैं, इस केस को पढ़िए। फिर इसका जितने अमेंडमेंट हैं, जैसे कॉन्स्टिट्यूशन में 105 अमेंडमेंट हुए हैं, इन अमेंडमेंट्स को आप पूरा पढ़िए और ख़ासकर पिछले दो साल में जितने अमेंडमेंट हुए हैं उसको ज़रूर और ज़रूर पढ़िए। इसके बाद एक एक्ट पास किया गया है पार्लियामेंट के द्वारा, जिसको हम लोग कहते हैं Jammu and Kashmir state reorganisation, reorganisation act 2019। इसको ज़रूर पढ़े रहिएगा कि इसकी एक्ट, इस एक्ट के द्वारा पूरे लॉ को इन्फोर्स कर दिया गया जेके स्टेट पे। तो इसके आप डेट ऑफ इन्फोर्समेंट यानी थर्टी फर्स्ट अक्टूबर टू थाउजेंड 19 और पूरे एक्ट के प्रोविज़न को पढ़े रहिएगा। तो इतना काम अगर आप करते हैं तो आपका जो लॉ का पेपर है वो ज़रूर और ज़रूर तैयार हो जाएगा। देखिए, अगर किसी को मेजर जो नौ, नौ मेजर एक्ट है, इसके रियल क्वेश्चन मिलने में दिक्कत होता है और Diglot फॉर्म में, तो सर से संपर्क कर लेगा। सर के पास इसका पूरा कंप्लीट है पैकेज, आप लोग मंगा के इसको पढ़ सकते हैं। किसी को लेटेस्ट केस न मिल रहा हो, किसी को अमेंडमेंट न मिल रहा हो, किसी को जेके स्टेट के बारे में नहीं मिल रहा हो, तो सर से ज़रूर संपर्क कर लेंगे। सर का नंबर स्क्रीन पर शो कर रहा है, व्हाट्सअप नंबर है, तो आपकी हम मदद कर देंगे। अब देखो डियर स्टूडेंट, जनरल स्टडीज़ आता है, जनरल स्टडीज़ और लोकल लॉज। देखिए, जनरल स्टडीज़ और लोकल लॉज में थोड़ा सा आपको क्या करना है, हम सबसे पहले जनरल स्टडीज़ की चर्चा करेंगे, फिर लोकल लॉज के करेंगे। देखिए, जो जनरल स्टडीज़ है जीएस, <clears throat> इसको आप क्या करिए, सात पार्ट में डिवाइड कर लीजिए, सेवन पार्ट में। देखिए, सबसे पहले आप हिस्ट्री तैयार करिए, एंशिएंट हिस्ट्री, मेडिवल हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री। इसके बाद ज्योग्राफी, भूगोल। इसके बाद साइंस एंड टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी। फिर इसके बाद है इंडियन इकोनॉमी, इकोनॉमी। फिर इसके बाद इंडियन पॉलिटी, जिसको हम लोग कहते हैं भारतीय राज्य व्यवस्था या संविधान, पॉलिटी। और देखो छठे नंबर पर आपको तैयार करना है Indian national movement, Indian national movement, जिसको हम लोग कहते हैं भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन। और इसके बाद आपको यूपी स्टेट की जीके को भी जरूर देख लेना है, यूपी स्टेट का। तो डियर स्टूडेंट, ये सात पार्ट में आप लोगों का जीएस हमने डिवाइड किया है। इसमें आप प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पर ज़्यादा फोकस करिए, क्योंकि करंट अफेयर्स तो आप अलग से पढ़ रहे हैं। जितना ट्रेडिशनल जनरल नॉलेज है जो रिपीट भी होता है हर स्टेट के एग्जाम में, आप हिस्ट्री के क्वेश्चन को खूब लगा डालिए, कम से कम एमसीक्यू फॉर्म में जितना अधिक से अधिक मिले, 2000 4000 जितना मिल सके वो लगा डालिए। ज्योग्राफी को लगा डालिए, साइंस एंड टेक्नोलॉजी को लगा डालिए, इंडियन इकोनॉमी को लगा डालिए, इंडियन पॉलिटी और ये। और देखिए, जिस स्टूडेंट को ये पेपर का क्वेश्चन बैंक नहीं मिल पाता है, वो सोचता है कहाँ से पढ़े, क्या पढ़े। तो आप लोग ध्यान रखिए कि जनरल स्टडीज जो जीएस है, ये हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम में दोनों में ट्वेंटी थाउजेंड वन लाइनर और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ये आप लोग के लिए रेडी है, आप लोग इसको चाहे हिंदी में चाहे इंग्लिश में मंगा सकते हैं और इसको पढ़ डालिए, एक एक लाइन, एक एक लाइन, एक एक लाइन। तो ये क्या होगा कि आपका ये 40 दिन में बड़े आराम से तैयार हो जाएगा और एक फाइटिंग की लिस्ट में आप रहोगे। ऐसा नहीं होगा कि पहले से ही आपको मालूम है कि मेरा तो होगा नहीं, आप होपलेस हो गए। आप फाइटिंग की लिस्ट में रहोगे क्योंकि वैकेंसी 303 है और 303 अभी आई है, होगा अभी और भी पोस्ट पर आप लोग का रिजल्ट आएगा। जैसे आप लोग को मालूम है कि यूपी एपीओ का बहुत कम पोस्ट आई थी, लेकिन बाद में यूपी एपीओ का जो रिजल्ट आया वो ज़्यादा पे आया प्री का, तो आप लोग का भी ज़्यादा आएगा, इसलिए आप लोग इसको निश्चिंत रहिए। अब देखिए डियर स्टूडेंट, आप लोग के लिए 9 Minor Act है, इसका आप लोग के पास क्वेश्चन बैंक नहीं है, पहली बार जोड़ा गया है। तो देखो सबसे पहले तो जो Minor Act है इसका आप बेयर एक्ट ले लो सबसे पहले, और ले रखे हो तो बहुत अच्छा है बेयर एक्ट। अब बेयर एक्ट जो आप लेना Diglot फॉर्म मिला, Diglot हिंदी और इंग्लिश दोनों में। देखिए बेयर एक्ट को कैसे पढ़ना है, सबसे पहले तो आपको बेयर एक्ट का जो भी एक्ट आप उठाते हैं, जो भी एक्ट आप उठाते हैं, कोई भी आप उठाते हैं, उस एक्ट का पूरा नाम, जैसे आप पढ़ते हैं दहेज प्रतिषेध अधिनियम, डाउरी प्रोविजंस एक्ट 1961। तो ये देखिए जो आप पढ़ रहे हैं ये आप ही नहीं पढ़ रहे, सभी स्टूडेंट को मालूम है किसका नाम है, डाउरी प्रोविजंस एक्ट। तो आप जब सबसे अलग रहोगे तभी तो आपको नंबर मिलेगा। तो अलग रहने के लिए आपको ये मालूम होना चाहिए कि जो हम डाउरी प्रोविजंस एक्ट पढ़ रहे हैं, डाउरी प्रोविजंस एक्ट पढ़ रहे हैं ये 1961 का, इस एक्ट में दो बार अमेंडमेंट भी हुआ है, 1984 और 1986, ये आपको पढ़ना है। और 1984 में जो अमेंडमेंट हुआ उसके द्वारा कौन-कौन सी सेक्शन जोड़ी गई या पुरानी सेक्शन को सब्स्टिट्यूट कर दिया गया, इसी प्रकार 1986 का आपको पढ़ना है। फिर इसके बाद ये एक्ट 1961 का सीरियल नंबर क्या है, कौन से क्रम का था, ये आपको पढ़ना है। डेट ऑफ इसका इन्फोर्समेंट क्या है, कब ये एक्ट इन्फोर्स हुआ, प्रवर्तन की तिथि, ये आपको पढ़ना है। ये एक्ट जब 1961 में बना था तब इसका जो एक्सटेंशन था, विस्तार क्षेत्र, विस्तार क्षेत्र था, लागू होने का क्षेत्र था, एक्सेप्ट जम्मू कश्मीर, लेकिन अब होल द इंडिया में है। ये होल द इंडिया में पूरे भारतवर्ष में अब लागू होता है, तो कब से लागू होता है, तो आपको मालूम होना चाहिए 31 अक्टूबर 2019। और भी हमने आपको बताया था कि Jammu and Kashmir state reorganisation act को आपको बहुत डीप में पढ़ना है।
फिर इसका जिसमें कितनी धारा है, इसमें कितने सेक्शन जो सेक्शंस है, और इसके साथ साथ डाउरी लेना, डाउरी देना और डाउरी के लिए एबेट करना, दुष्प्रेरित करना, तीन चीज़ों को रोका गया है। पूछा जाएगा कि डाउरी को प्रोविट जैसे एबेटमेंट करना क्या है, तो इसका हम आपको एक एग्जाम्पल बता दे रहे हैं। जैसे मान लीजिए किसी लड़के की शादी हो रही है, तो उसके जो परदादी हैं, दादी हैं, जो घर की बड़ी बुजुर्ग महिलाएं हैं, वो कहती हैं कि मैं तो दस तोला सोना लेकर आई थी, मैं तो दस हज़ार रुपया मुझे उस समय ज़माने में मेरे घर वालों ने नगद दिया था, तो मेरे नाती पोता को भी इतना कम से कम मिलना चाहिए। ऐसी बातें सुनने को आती है। तो ये ध्यान रखिए, नानी या दादी या बुआ या फूफा या चाचा या चाची या मामा या मामी, जो रिलेटिव्स होते हैं वो एबेट कर रहे हैं। किस चीज़ के लिए एबेट कर रहे हैं कि डाउरी लो। तो आपको मालूम है कि आईपीसी के सेक्शन 107 में कहा गया दुष्प्रेरण करना भी अपराध है। तो एक चीज़ ये ध्यान रखिएगा, डाउरी प्रोविजंस एक्ट में दहेज लेना, दहेज देना, दहेज मांगना, दहेज के लिए दुष्प्रेरित करना, इतने चीज़ों को दंडित किया गया है। प्लस डाउरी प्रोविजन ऑफिसर ये जोड़ा गया है दहेज प्रतिषेध अधिकारी सेक्शन एट बी में। तो दहेज प्रतिषेध अधिकारी कौन होता है, दहेज प्रतिषेध अधिकारी के क्या अधिकार होते हैं, दहेज प्रतिषेध अधिकारी को जो नियुक्त करता है स्टेट गवर्नमेंट नियुक्त करता है, इसमें कितना दंड मिलता है, सेक्शन तीन और चार में और इसके दंड को बताया गया है। तो आप क्या करोगे, किसी भी एक्ट का पूरा नाम, एक्ट किस ईयर का है ये आप याद रखोगे, और किस क्रमांक का है, क्या सीरीज का है, इस एक्ट में कब कब संशोधन हुए हैं, इस एक्ट में टोटल कितनी धाराएं हैं, इस एक्ट में जो पनिशमेंट है वो कितना है, क्या ये कॉग्निजेबल ऑफेंस है कि बेलेबल ऑफेंस है कि नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस है कि नॉन बेल बेलेबल ऑफेंस है, नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंस है, ये आपको तय करना है। प्लस <coughs> इसका जो विचारण होगा, ट्रायल होगा, वो कहाँ होगा, वो ट्रायल कोर्ट आपको याद रखना है कि जो ये ट्रायल होता है इसके जो कोर्ट है मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट और फर्स्ट क्लास मजिस्ट्रेट। तो आपको ऐसे जो नौ Minor Act है उसको आप तैयार करेंगे, तो धीरे धीरे करके इसी पैटर्न पे पढ़ेंगे और इसी पैटर्न से आपसे नौ Minor Act से अप्रॉक्स 25 क्वेश्चंस जनरल स्टडीज़ वाले पेपर में आपके आएंगे। 25 नंबर बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, तो उसको कैसे आप उसको 25 नंबर को ले सको, इसका तरीका सर ने शॉर्ट फॉर्म में बताया। और डियर स्टूडेंट देखिए, अभी हम आपसे जो जनरल स्टडीज़ की बुक्स के बारे में बताएं, छः वॉल्यूम में है, ये इंग्लिश मीडियम में है। जो लोग contract, Hindu law, Mohammedan law, IPC, CrPC, UDS लेना चाहते हैं वो भी ले सकते हैं। यूपी एपीओ का, उत्तराखंड एपीओ का भी आप लोग के पास के लिए मैटर है और इंटरव्यू की किताब आप लोग के लिए बहुत पहले से तैयार है। और इसके साथ साथ जो एआईबी की गाइड है वो आप लोग के लिए तैयार है, आप लोग मंगा सकते हैं। यूपी सिविल जज का पूरा प्रीवियस ईयर का पैकेज है, यूपी सिविल जज का लोकल लॉज है, यूपी सिविल जज का एचजेएस है। और इसके साथ साथ जो स्टूडेंट बिहार की तैयारी कर रहे हैं वो Bihar judiciary, Bihar APO, Bihar HJS का भी ले सकते हैं। एमपी स्टेट के स्टूडेंटों के लिए भी है। और देखो ये सब चीज़ें सर ये अपने निगरानी में इसलिए बनवाते हैं कि लॉ में सबसे बड़ी कमी क्या है कि क्या पढ़े, कैसे पढ़े। टेक्स्ट बुक बहुत ही कठिन लगती है, टेक्स्ट बुक जल्दी समझ में नहीं आता। तो आप लोग क्या करो, इस व्हाट्सअप नंबर पर जो भी मंगाना चाहते हो, आपको जो भी इजी लगे आप मंगा सकते हो। और देखो आप लोग को अगर सर से कोई बात करनी है तो ये व्हाट्सअप के थ्रू करा करो, क्योंकि कॉल आप लोग करते हैं हम उठा नहीं पाते क्योंकि हम बहुत बिजी रहते हैं, तो आप लोग को लगता है कि सर क्यों नहीं बात कर रहे हैं। और व्हाट्सअप पे आप जो भी मैसेज डाले रहोगे उसका आंसर सौ परसेंट आपको मिलेगा। तो आप इस पर डाल दोगे जो चीज़, आप बाकी चीज़ आपको इस पर मिल जाएगी। तो लास्ट में डियर स्टूडेंट हम आपसे कहना चाहते हैं कि जो लोगों ने Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल को अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया, जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जो Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल है ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई इसके चार्जेस नहीं है। और देखिए आप ही लोग के सहयोग से, आप ही लोग के प्रयास से Pariksha Refresher जो यूट्यूब चैनल है वो तेरह हज़ार सब्सक्राइबर की सीमा पर पहुंच गया है। और आप लोग चाहते हैं कि सर का ये चैनल जो है वो आपका चैनल है। पहले तो आप लोग अच्छे से समझिए, सर का चैनल नहीं आपका चैनल है। सर तो इसके एक मीडिएटर है, जो जो बातें होती है इस चैनल पर बताते आप लोगों के लिए। तो आप लोग से मेरा ये है कि इस चैनल को जल्दी से जल्दी आप लोग सब्सक्राइब करिए और लोग को सब्सक्राइब कराइए, कम से कम बीस हज़ार की सीमा को ये ज़रूर पार कर जाए। Thank you my dear students.